Good morning All India Radio और RAJYSABHA के एनालिसिस में आप सबों का स्वागत है। अगर ऑल इंडिया रेडियो के अंदर न्यूज़ की बात करें तो बस कोविड के बारे में बात की गई है। नेक्स्ट देश देशांतर के अंदर rising temperature and wter crisis के बारे में बात की गई है, डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट जो बात की गई है Indian Ocean Iceland diplomacy के बारे में द बिग पिक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहली न्यूज़ जो है rising temperature and wter crisis. और सवाल यह है कि हम टेम्परेचर की बात क्यों कर रहे हैं, wter crisis की बात क्यों कर रहे हैं। भीषण गर्मी पड़ रही है, हीट वेव भी कुछ दिनों में आप देख सकते हो, कुछ जगह यदा यदा कदा तो मिल ही जाएगा। तो जिस तरह से हीट बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो पानी का क्राइसिस होगा। पूरे दुनिया में, दुनिया का भारत में 4% ओनली मीठा जल है। बारिश का आपको पता है 1 जून को दस्तक देता है केरला में, और तमिलनाडु में रिट्रेट मानसून होता है। तो बारिश तो 2-3 महीने की कहानी होती है, 3 महीने के आसपास, लेकिन इस समय में, इस या इस समय से पहले किस तरह से चले, जैसे रिजर्वायर वगैरह बहुत सारे सूख रहे हैं। गवर्नमेंट ने जल जीवन हरियाली मिशन एक स्टार्ट किया, यहाँ पे ग्राउंड वाटर जरूर बढ़ा है। अभी देखो कोविड के सिचुएशन के कारण इंडस्ट्री में पानी की खपत जरूर कम हुई है, तो ये एक फ़ायदे वाली चीज़ हो सकती है। पॉल्यूशन बहुत लेवल कम है, तो यहाँ भी फ़ायदे वाली चीज़ हो सकती है। टेम्परेचर बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है पानी की खपत बढ़ेगी। कोविड से मतलब नहीं है, लेकिन नॉर्मल आम जीवन में या फिर एग्रीकल्चर में तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। वाटर शेड पर काम करना होगा। और सबसे ज़्यादा जो पानी हम यूज़ करते हैं 85% के आसपास, ये कहाँ यूज़ करते हैं, तो एग्रीकल्चर में, खेती में ही यूज़ करते हैं। इसको रिसोर्स की तरह हमें देखना होगा। कोई ऐसा इंडस्ट्री नहीं है जो पानी बना सकता है, वाटर बना सकता है। हमारे जो वेटलैंड्स हैं सूखते जा रहे हैं, वेटलैंड में को बचाना बहुत ज़रूरी है। नदियों का जो बहाव होता है, इस तरह से पानी जो होता है, इस पर भी ध्यान देना होगा, तभी तो पानी रुकेगा। भूमिगत जलाशय को सिंचित करना होगा। देखो वन्य जीव जो जितने भी है, हमारे जंगल फॉरेस्ट जितने भी है, इनमें बैलेंस होता है। इवेपोरेशन एक लेवल तक होता है, <coughs> सॉरी <coughs> सॉरी एक लेवल तक इवेपोरेशन होता है, फिर वापस क्या होता है, वो बैलेंस होकर के रिचार्ज होता है, फिर बारिश होता है। तो ये एक प्रोसेस है, चलता रहता है। 1970 के बाद, 1970 के बाद 50% तक वाटर जो है, सो वाटर, वाटर सेट मतलब जलाशय खत्म हो गया है। इस तरह की रिपोर्ट बताती है। जंगल के सेहत को बचाना होगा, एग्रो फॉरेस्ट्री पर ध्यान देना होगा। एग्रो फॉरेस्ट्री मतलब एक साथ दो फसल, तीन फसल जो हम लोग लगाते हैं। अगर एसडीजी को सक्स, एसडीजी को अचीव करना है, जैसे एसडीजी नंबर, गोल नंबर 6 सैनिटेशन की बात करता है, वाटर की बात करता है, तो इस पर वर्क करना होगा, ज़्यादा पानी बचाना होगा।
टेक्नोलॉजी का यूज़ करना होगा, वाटर को रिसाइकल करना होगा। देखो, जनता के लिए वाटर सस्टेनेबिलिटी सस्टेनेबिलिटी है कि हमारे घर के नल तक पानी आए, लेकिन बुद्धिजीवियों के लिए है जलाशय में पानी रहे, मतलब रिजर्वायर में पानी हो, इकट्ठा हो सब कुछ। ये सारी बातें इसके अंदर कही जाती हैं। चल, चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। Next article Indian Ocean, Indian Ocean island diplomacy. Indian Ocean के आसपास जितने भी आइसलैंड वगैरह, इसकी डिप्लोमेसी किस तरह की होनी चाहिए। यहाँ पर necessary as both countries within the security ambit of India. India के सिक्योरिटी के लिए किस तरह से है, इकोनॉमिक इंटरेस्ट के लिए किस तरह से है, चाइना वेरी एक्टिव हो रहा है इस एरिया में, कॉन्टैक्ट्स इंडियन ओशन कंट्रीज से किस तरह से और कॉन्टैक्ट होकर के नज़दीक लाएं, साथ में आए, जो एग्रेशन है चाइना का उसको किस तरह से रोका जाए। India is also planning to pin down China as around 56% of Chinese oil imports comes from the strait. जो 56% जो, अ, चाइनीज ऑयल है वो मलक्का स्ट्रेट से जाता है, फ्रॉम अंगोला होकर के 12% and even 12% from South America से होके जाता है। Most of these lanes for this pass through Madagascar and Mauritius. तो इनके साथ संबंध कैसे अच्छा बनाया जाए, इंडिया को guarantor of security and growth for the region के तरह काम करना होगा। सागर मंत्रा जो इंडिया का इनिशिएटिव है, India has supplied essentials to island nations जो अभी सप्लाई किया है इन अभी जो क्राइसिस के समय था, ये एक डिलीवर प्रॉमिस किया है और ये सॉफ्ट पावर को कहीं ना कहीं इंक्रीज करेगा। India should start building regional security mechanism, regional, regional security mechanism को बढ़ाना होगा। एक हॉलिस्टिक पिक्चर की तरह इसको देखना होगा इंडिया को। उसके बाद India has built upon goodwill with all the countries. India can not take on China terms of economy but it is helping the countries in the times of crisis. अगर क्राइसिस के समय हमने इनको हेल्प की और कर भी रहे हैं, हम एसेंशियल गुड्स भेज रहे हैं। जैसे हमारे पास अभी फूड बहुत ज़्यादा है, हमें फूड की कमी नहीं है, कुछ ऐसे कंट्री हैं जहां फूड की क्राइसिस हो रही है, तो हम इन सब के सहायता से अपना गुडविल और सॉफ्ट पावर को इंक्रीज कर सकते हैं। Currency swap agreement with Sri Lanka 1.1 billion dollar का हम लाइन ऑफ क्रेडिट भी दिया करते हैं। India also delivered 4,400 horses to Sri Lanka and also past fest rest of the world. हम इस तरह से भी काम करते हैं। Give assurance to Sri Lanka that despite all difficulties India will continue with assistance program. India हमेशा आपके साथ रहेगा। India should work on its fund and goodwill. Goodwill पे वर्क करना होगा। India wishes to become a true partner even in times of discomfort. ये जो डिस्कम्फर्ट का समय है हमारा, इंडिया को ट्रू पार्टनर दिखाना होगा कि हाँ हम आपके सच्चे साथी हैं। जो मेरीटाइम नेबर्स हैं and for security the mid might depend on India. India should focus on strengths, अपने स्ट्रेंथ्स को बढ़ाना होगा इंडिया को। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you.